हेलो अब्रीवन वेलकम तु सारास किचन, आज मैं दो न्यू टेस्टी और एजी रेस्पी लेकर आई हूं, रेस्टरॉन स्टायल क्रिष्पी वेजटेबल पॉकॉराज और तड़के वाली दाई फुलकिया, सबसे पहले हम रेस्टरॉन स्टायल क्रिष्पी वेजटेबल प बेसन लेना है एक कप उसके अंदर जो ग्रेट किया बे प्याज और अलु डाल देने हैं दनिया पुदीना और हरी मेचे चॉप भी बी डालनी वन बाई फोर्ट कप और अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है चलिए अब स्टार्ट करते हैं नमक डालना है टेस्ट के साब से ल लालमेच, आजवाण बसे साब नियां पौने पॉसरी दीना या पॉदिर साब ऑद मत्स्जात करते हैं थेरा एक चॉत्जा चुटकी बेकिंग सोडा एक चुकी और अजवाइन 1 रहाच चाय कह्मच डाल के अच्छी तरह से मिक्स ब्रैला है य कर देना है युर तर्टी म एड़ करके अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है बैटर को मीडियम तिक रखना है देखें जैसे मैंने रखा वे मैं को दिखा रहे हूं इतना ही थीक होना चाहिए चले हम नेक्स टैप पे चलते हैं फिकराई को मीडियम फ्लेम पे रखना है और उसमें पकॉरों को डी फ्राइ क अब हम नेक्स रेसिपी पे चलते हैं तड़के वाली दैं फुल्किया बनाने के लिए फुल्किया लेनी है एक कप उनको गरम पानी में सोक कर देना है थर्टी मिनट्स के लिए आप चाहें तो घर पे बना ले या रेडी मेड ले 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 फिर हाफ कीजी योगर्ट लेक नमक डालना है टेस्के साब से चीनी एक खाने का चमर डालनी है फिर चॉप वेजटेबल्स एड़ करनी है उसमें एक छोटा प्यास एक चोड़ा टमाटर धनिया पुतिना हरी मिर्चे वन बाइ फोर्ट कप डाल के मिक्स कर लेना है फिर ग्रीन चटनी पेस्ट एड़ करनी है वन टेबल स्पून मैंने फ्रीज कर ली थी आप चाहें तो फ्रेश भी बना सकते है एक मीडियम बॉल्ल पोटेटो चॉप करके एड़ करना है और फुल्कियों को दही में एड़ करके अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है चले हम नेक्स टेप चलते हैं फ्राइंग पैन को चाही पते चाही 5-5 डाल लाल मिच्पावडर एक चाही कचमच डाल कर लेना है पर दैप फुलकियों के उपर तड़का लगा लेना है चाहीश मिट्स टाल ना है चाही बुलकियों दाल लाँट ना है ट्राइंट ओंел उच्छा ृप्र उन फोटीटिया जरूर इसके दो झाल झाल